Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हो इसकी डिज़ाइन भी बिल्कुल नई है और ये बहुत ही आसानी से बन जाती है। इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। आप देख सकते हो इसमें घेर भी बहुत अच्छी आई है। पीछे की तरफ से हमने इसको ओपन रखा है, तो यहाँ पर हम टिप टैप बटन या फिर डोरी भी लगा सकते हैं, जिससे ये लड्डू गोपाल जी को आसानी से पहनाई जा सकती है। तो चलिए हम ये ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो देखिए चोली मैंने पहले ही बना रखा है। चोली बनाना मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया है, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हो। अब जहाँ से हमने इसको लॉक किया हुआ है हमें वहीं पर क्रोशिया को डालना है। देखिए हमने इसको यहाँ से लॉक किया है तो यहाँ पर हम क्रोशिया को डाल लेंगे। हमने पिंक कलर का ऊन ले लिया है, हमें इसको इस तरीके से निकाल लेना है इसके बीच में से और यहाँ पर नॉट लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है। हमने इसको नॉट लगाकर जॉइंट कर लिया। अब जहाँ से हमने इसको जॉइंट किया है हमें उसी चेन में क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। हमें तीन बारी चेन बनानी है, एक, दो, तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हमें इसकी घेर बनानी है, तो घेर बनाने के लिए हमें हर एक चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। ये जहाँ से हमने चेन बनाई है इसको हम छोड़ देंगे। इसके बाद वाली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बारी, तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है, इसके बाद वाली चेन में डालकर क्रोशिया में ऊन को फंसा कर निकाल लेना है। क्रोशिया में तीन फंदे हैं तो क्रोशिया में ऊन को लेकर दो फंदों से निकालना है। अब क्रोशिया में दो फंदे हैं तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेकर दो फंदों से निकालना है। इस तरीके से हमारी एक बारी डबल क्रोशिया बन गई। हम फिर से क्रोशिया में ऊन को लेंगे और जहाँ से हमने ये डबल क्रोशिया बनाई है हम इसी चेन में डालेंगे क्रोशिया को और ऊन को फंसा कर निकालेंगे। फिर से क्रोशिया में तीन फंदे हैं तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेकर दो फंदों से निकालना है। फिर से क्रोशिया में दो फंदे हैं तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेकर दो फंदों से निकालना है। इस तरीके से हमारी एक ही चेन में दो बारी डबल क्रोशिया हो गई। अब इसके बाद वाली चेन में भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। हमने हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना ली, तो देखिए हमारी घेर बन गई है। अब हमें इसको यहीं पर पलट लेना है और फिर से तीन बारी चेन बनानी है। हमने तीन चेन बना ली। अब इसके बाद वाली चेन में से हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हमने दो डबल क्रोशिया बनाई। अब हमें दो चेन बनानी है। फिर से जहाँ से हमने ये डबल क्रोशिया बनाई है इसी चेन में से दो बार और डबल क्रोशिया बना लेनी है।
देखिए हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाई, फिर दो चेन बनाई और फिर से दो बार डबल क्रोशिया बना ली। अब हमें एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में, देखिए हमने इसके बाद एक चेन छोड़ दी, इसके बाद वाली चेन में हमें एक बार डबल क्रोशिया बनानी है, फिर से दो चेन बनानी है और इसी चेन में से फिर से एक बार और डबल क्रोशिया बना लेनी है। अब हमें फिर से एक चेन छोड़ देनी है और दूसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, दो बारी चेन बनानी है हमें। अब हमें फिर से जहाँ से हमने ये दो बार डबल क्रोशिया बनाई थी इसी चेन में से दो बार डबल क्रोशिया और बना लेनी है। अब नीचे से हम एक चेन छोड़ देंगे और दूसरी चेन में फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब दो चेन बना लेंगे और इसी में से जहाँ से हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई इसी में से एक बार डबल क्रोशिया और बना लेंगे। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है और नीचे से एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाना है, दो चेन बनानी है और इसी चेन में से जहाँ से हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाई हम दो बार डबल क्रोशिया और बना लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से डिज़ाइन बन जाएगा। अब हमें फिर से एक चेन छोड़ देनी है इसके बाद वाली और दूसरी चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनानी है, दो बार चेन बनानी है और फिर से उसी में से एक बार और डबल क्रोशिया बना लेनी है। फिर एक चेन छोड़ देनी है और उसके बाद वाली चेन में से दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, फिर दो चेन बनानी है और उसके बाद उसी में से दो बार डबल क्रोशिया और बना लेनी है। हमारी ये पूरी लाइन कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट में हमारी एक डबल क्रोशिया, दो चेन और एक डबल क्रोशिया आई है। तो अब हमें इसको यहीं से पलट लेना है और पांच चेन बना लेनी है। दो, तीन, चार, पाँच। हमने पांच चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और ये जो बीच में दो चेन है इसमें से हमें एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो देखिए ये इस तरीके से बन जाएगा। ये जो हमने शुरू में चेन बनाई इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है और ये जो हमने दो डबल क्रोशिया, फिर दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाई थी, तो ये जो बीच में दो चेन है इसमें से हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है।
देखिए हमने दो डबल क्रोशिया बनाई। अब हम दो बारी चेन बना लेंगे और फिर से इसी में से दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए फिर से हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है। ये दो डबल क्रोशिया जो है इसको हमें छोड़ देना है। इसके बाद हमने जो एक डबल क्रोशिया, दो चेन और एक डबल क्रोशिया बनाई है, तो इसमें से ये जो बीच में हमने दो चेन बनाई है इसमें हमें एक बार डबल क्रोशिया बनानी है, फिर दो चेन बना लेनी है और इसी में से एक बार डबल क्रोशिया और बना लेनी है। देखिए ये इस तरीके से बन गया। अब हमने दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाई है, तो हमें फिर से ये चेन के बीच में से दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, दो चेन बनानी है और इसी में से दो बार डबल क्रोशिया और बना लेनी है। ये इस तरीके से डिज़ाइन बन जाएगी। जहाँ से हमने एक डबल क्रोशिया, दो चेन और एक डबल क्रोशिया बनाई है, हमें उसमें से एक बार डबल क्रोशिया, दो चेन और एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। और जहाँ से हमने दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाई है, उसमें से हमें फिर से दो बार डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया ही बनानी है। इस तरीके से हमारी ये डिज़ाइन बनेगी। ऐसे ही हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है और इसके बाद इसी तरीके से डिज़ाइन बनाते हुए दो लाइन और बना लेनी है, जिससे कि हमारी घेर बन जाएगी। हमने चार लाइन और बनाकर कंप्लीट कर ली। अब हमारी ड्रेस का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। अब तो देखिए लास्ट में एक चेन बची है, तो हम इसको यहीं पर लॉक कर लेंगे, क्योंकि अब हम इसमें फिर से ऑरेंज कलर का ऊन जॉइंट करेंगे। हमने ऑरेंज कलर का ऊन भी जॉइंट कर लिया, जहाँ से हमने ये लॉक किया था वहीं से हमने ऊन जॉइंट किया है। अब हमें इसी चेन में डालना है क्रोशिया को और ऊन को फंसा कर निकाल लेना है। हमें तीन चेन बना लेनी है। देखिए हमने तीन चेन बना ली। अब हमें ये ध्यान देना है कि जहाँ से हमने दो डबल क्रोशिया और दो चेन बनाई है, फिर से उसी में से डबल क्रोशिया बनाई है, हमें उस वाले में अब पफ बनाना है। तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और ये जो देखिए हमने दो डबल क्रोशिया बनाई है, बीच में दो चेन का जो गैप है हमें इसमें से डालना है क्रोशिया को और ऊन को फंसा कर निकाल लेना है और इसको ढीला कर लेना है। फिर से क्रोशिया में ऊन को लेना है और इसी चेन में डालकर ऊन को फंसा कर निकाल कर ढीला कर लेना है। दो बार हमने निकाला, ऐसे ही हम पांच बार निकालेंगे। देखिए हम इसको बिल्कुल ढीला रखना है जिससे कि हमारी डिज़ाइन सुंदर बनती है।
चार और ये पाँच। देखिए हमने पांच बार ऊन को निकाल लिया है। अब हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और इन सारे फंदों के बीच से ये जो हमने फंदे लिए थे इसमें से इस तरीके से ढीला करते हुए निकाल लेना है। तो ये इस तरीके से निकल जाएगा। अब हमें एक चेन बना लेनी है। तो इस तरीके से हमारा एक पफ बन जाएगा। अब हम एक चेन बनाएंगे। हमें फिर से क्रोशिया में ऊन को लेना है और जहाँ से हमने ये पफ बनाया उसी चेन में डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। एक बार ही हमने निकाला, फिर से क्रोशिया में ऊन को लेंगे और ऊन को फंसाकर ढीला करते हुए निकाल लेंगे। हमें फिर से पांच बार निकालना है उनको। देखिए तीन, चार और ये पाँच। हमने पांच बारी फिर से ऊन को निकाल लिया। अब हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और सारे फंदों के बीच से इस तरीके से, देखिए हम एकदम आराम से निकाल रहे हैं, ये निकल गया। अब हमें एक चेन बनाकर इसको लॉक कर लेना है। तो इस तरीके से हमारा ये दो पफ बन गया। हमें ये ध्यान देना है जहाँ से हमने दो डबल क्रोशिया बनाई है हमें उसी में से ये पफ बनाना है। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और जहाँ पे हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाई है उसमें से हमें फिर से बीच में से एक बार सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। फिर से हमें दो चेन बनानी है। जैसे हमने नीचे की चार लाइनों में किया था वैसे ही हमें इसको बनाना है। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेकर एक बार और इसी में से डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो देखिए ये इस तरीके से बन गया। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है। देखिए ये हमने डबल क्रोशिया बनाई है दो बारी, तो इसमें से बीच में जो चेन है इसमें से हमें पफ बनाना है। हमें पांच बार ऊन को ढीला करते हुए निकाल लेना है। देखिए हम जितना ज़्यादा इसको ढीला रखेंगे उतना ही आसानी से बन जाएगा ये डिज़ाइन। हमने ऊन को निकाल लिया है। अब हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और इन सारे फंदों के बीच से इस तरीके से निकाल लेना है। एक चेन बनाकर इसको लॉक कर लेना है। ये हमारा एक पफ बन गया। फिर से हम एक चेन और बना लेंगे। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसी में से एक और पफ बना लेना है। पांच बार हमें ऊन को निकाल लेना है ढीला करते हुए। तीन, चार, पाँच। पांच बार हमने ऊन को निकाला। फिर से हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और इन सारे फंदों के बीच से निकाल लेना है। एक चेन बनाकर इसको लॉक कर लेना है। तो देखिए ये इस तरीके से बन गया। अब हमें फिर से क्रोशिया में उनको लेना है। ये देखिए हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई है, दो चेन बनाई है, फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाई है। तो हमें बीच में से फिर से एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है, दो चेन बनानी है और फिर से इसी में से एक बार और डबल क्रोशिया बना लेनी है।
देखिए ऐसे हमारी डिज़ाइन बन जाएगी। हमने जहाँ से एक बार डबल क्रोशिया, दो चेन और एक बार डबल क्रोशिया बनाई है, हमें उसमें वैसे ही बनाना है। बस हमने ये जो दो बार डबल क्रोशिया और दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाई थी उसमें से हमें पफ बना लेना है। इसी तरीके से हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। हमने पहली लाइन कंप्लीट कर ली, अब हमें इसको फिर से पलट लेना है और अब हमें पांच चेन बनानी है। देखिए हमने ये एक बार डबल क्रोशिया बनाई है, बीच में दो बार चेन बनाई है, तो इसी में से हम एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये जो हमने चेन बनाई है इसको भी हम डबल क्रोशिया ही मानेंगे। तो इस तरीके से हमारी ये वाली डिज़ाइन बन गई है। अब हमें फिर से एक चेन बनानी है। देखिए अब हमें इसको बढ़ाना है तो हमें एक चेन बनानी है। उसके बाद ये जो हमने पफ बनाया है तो बीच में एक जो चेन बनाई थी इसमें से हम दो बार पफ बनाएंगे। तो पहले हम एक बार पफ बना लेते हैं। देखिए हमने पांच बार ऊन को ले लिया, क्रोशिया में ऊन को लेकर हम इन सारे फंदों के बीच से निकाल लेंगे और इसको लॉक कर लेंगे। फिर हम एक बारी चेन बनाएंगे, फिर से क्रोशिया में ऊन को लेंगे और ये जो पफ के बीच में से हमने पफ बनाया यहीं से एक पफ और बना लेंगे। देखिए फिर से क्रोशिया में ऊन को लेंगे, इन सारे फंदों के बीच से निकालेंगे और एक चेन बनाकर इसको लॉक कर लेंगे। अब हम एक चेन फिर से बनाएंगे और क्रोशिया में ऊन को लेकर ये जो हमने डिज़ाइन बनाई थी देखिए यहाँ पर एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, दो चेन बना लेंगे, फिर से इसी में से एक बार और डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब हमें फिर से एक चेन बनानी है और उसके बाद ये जो हमने पफ बनाया है इसके बीच में जो जगह है यहाँ से दो बार पफ बना लेना है। फिर से एक चेन बनानी है और फिर एक डबल क्रोशिया बनाकर दो चेन और एक डबल क्रोशिया बनानी है। इसी तरीके से हमें ये लाइन कंप्लीट करनी है और इसके बाद एक लाइन और बना लेनी है, जिससे कि हमारे बॉर्डर की टोटल तीन लाइन बन जाएगी। हमने डिज़ाइन बनाते हुए तीन लाइन कंप्लीट कर ली। देखिए अब हमारी ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है। लास्ट में एक चेन बची है तो हम इसको लॉक कर लेंगे। हमें इस तरीके से चेन बनाना है और इसको ढीला करके यहाँ से कट कर लेना है। तो देखिए हमने इसको लॉक कर लिया। अब हमारी ड्रेस बहुत ही सुंदर लग रही है। यहाँ पीछे की तरफ से हमें इस पर टिप टैप बटन लगा लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.